अलांटेसन निकाल दीन नागर बुईलाधर के आ रहें तो ठाना है करदेबुन अंदर करदेबुन की धमकी चमकी दीन कौन धमकी दीस? बीटगाड है कब के पकड़े रहे जमीन? उलाज 11 साल हो थे के एकड़ है? डाई एकड़ा भारत की संसद ने वर्स 2006 में मल अधिकार कानून पारित किया जो वन निर्भर समुदायों के उपर किये गए अतिहासिक अन्याय को दूर करने के लिए बनाया गया था परन्तु ग्राम कोदो बतर जीला गरिया बन से 5 किलो मीटर की दूरी पर है यह गाउं की बसाहट सव वर्स से अधिक है इस गाउं में रहने वाले सहदेव्यादव के साथ अन्य गाउं के 6 परिवारों ने 13 दिसंबर 2005 के पहले लगभग 12 एकड जमीन पर काबिच किया था तथा खेती कर अपना और अपने परिवार के जीव को पारजन करते थे जब कबजधारी परिवारों को पता चला कि उनकी खेती भूमी पर पधर ओपन का कारे हो रहा है तो कबजधारियों ने मना किया भैश नशेयों कोष भ्यारव है वह भूमायदा शनन मिदक आपारशेद पोधाऀवी थे प्रोधा में जिए मुःक्षै में बाद झाल जिए झाल डीना इसका नहीं झाल ़िए जाब थाभान नहीं है कोअ गड़धा में अधर्थाल नभाधा नखयां टुम्हां का नो आ जब कर दांग कांदा जगा रहे हूं। सब लोगी मन तोड़के लगें मरसाथ के लाँ। तो यही साल बस नई बो हसते हां। यह वी धमकी चमकी करी ताहना निबो इनकाय कर वे हूं। तुम्हार कामे कितना जहनल मिल है पट्टा। सरकार कहती है जो 13 दिसंबर 2005 से पहले काबिज है उन्हें पट्टा मिलेगा। परन्तु दूसरी और उनके ही कर्मचारियों के द्वारा बलपुर्वक दबाव देकर लोगों को उनके खेती भूमी से बेदखल कर रहे हैं। इक खेत के लिए पट्टा के मांग करें इसते हैं ग्राम सभा में। अब इधन लगा रहे हैं। के घाम लगा है। दूबार हो गए। अभी की पंचायत में यह मंत भाग रख दिन। जमा हो गए किके। वोकर पिछले पंचवार सिंग फिल लगा रहे हैं। वह मंत भाग रख दिन। 75 साल के रिकार्ड हावे है। हाँ मेल जही। आप मन हाँ जब दावा करें। पट्टा के मांग करें। तो वो रिकार्ड लगा रहे हो। अच्छा आप मन लएकर बारें जानकारी निरी से। वीडियो अलेंटर के माध्यम से जितने भी दर्सक इस वीडियो को देख रहे हैं। उनसे मैं गुजारिस करती हूँ। ग्राम कोदो बतर के सहदेव यादो और अन्यच्छ परिवार हैं। जिनके काविज भूमी का अधिकार पत्र दिलाने के लिए गरियाबंद के SDM को कॉल कर दबाव बनाएं। मैरीना, ग्राम कोदो बतर, जिलागरियाबंद, 36 गड़, इंडगा अनहाट के लिए। यहाद कि दाख रभ्वार दिलाएं। ग्राम कोर पत्र दिलाने को रवस्दोरी उते इंड़ मैं। यहाँ, अग्राम कोदो बतर, जिलाएं।